मैं अभी अभी जस्ट आ रहा हूँ मार्केट से। मार्केट से आज बहुत सारा काम था मुझे, क्योंकि आज है Sunday और हम लोगों ने ना एक चीज़ तय किया कि सिर्फ Sunday के Sunday निकला करेंगे। मतलब थोड़ा बहुत जैसे सब्जी कम गया बीच में, या फिर कुछ किराना का सामान का ज़रूरत हो गया, या ऐसे ही कुछ काम का ज़रूरत हो गया तो निकलेंगे। और वरना पहले क्या होता था ना, जैसे आज कुछ लेके आ जाएंगे, फिर कल वापस से कुछ सब्जी लाएंगे, परसों फिर जाएंगे, ऐसा हम लोग का चलता था। और हाँ, इसके बावजूद Sunday को भर भर के लाते थे, लेकिन अब Sunday को और ज़्यादा भर भर के हम लोग लाने लगे हैं, ताकि धीरे धीरे करके एक हफ्ता तक चल जाए जैसे। लेकिन बहुत सारा सब्जी ऐसा है जो एक हफ्ता जाने नहीं वाला, जैसे धनिया पत्ता, वो आप कितना ही लेके आ जाओगे एक साथ, वो हफ्ता भर तो नहीं चलने वाला ना, वो फ्रेश नहीं रहेगा। या साग वगैरह, ये सबको छोड़ के जैसे आलू प्याज इस तरीके का जो चीज़ है वो एकाएक लेके आना बढ़िया रहता है, या फिर फूल गोभी पत्ता गोभी ये सब भी। तो ये देखिए आज हम लोग ये सब सब्जी लेके आए हैं। अब आपको लग रहा होगा कि इतना सब्जी एक हफ्ता चल जाएगा, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये है हमारे फ्रिज का बास्केट। ये एक्चुअली भर गया है, पूरा पूरा फुल हो गया ये आज का ही marketing से। और ये जो आप देख रहे हैं ना, इसमें भी पूरा सब्जी भरा पड़ा है ये सब में, तो और रखने का जगह नहीं है फ्रिज में, हमारा फ्रिज पूरा भरा हुआ है। और उसके बाद ये सब है जो बचा हुआ है एकदम से। और फिर किराना का भी सामान आज लेके आए हैं। और जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग आज लेके आए हैं वो है ये देखिए, ये जो इन्वर्टर का बैटरी है ना, इसका वाटर इंडिकेटर या वाटर कैप क्या बोलते हैं उसको मुझे पता नहीं, वो ना टूट गया है, दो दो टूटा हुआ है, तो वो दो भी हम लोग लेके आए। ये देखिए, ये रहा। अभी कौन आया यार, आंटी। वो आंटी आई थी चाबी लेने के लिए छत का। तो मैं जो आपको बता रहा था कि ये देखिए, ये रहा कैप। मुझे ये नहीं मालूम था कि ये कैप भी अलग से मिलता है, क्योंकि ऑनलाइन में देखा तो उसमें सेट लेना पड़ता है छः का छः एकदम। और प्राइस जो है वो सबसे जो मिनिमम था प्राइस, वो मुझे नहीं लगता कि हमारे इस बैटरी के लिए था, क्योंकि शायद हर एक बैटरी का अलग अलग आता है, मुझे कंफर्म नहीं मालूम, लेकिन हाँ हाँ आता है, हर एक बैटरी का अलग अलग आता है। क्योंकि वहाँ पे भी जब हम लोग गए ना तो पहले वो एक और तरीके का दे रहे थे, वाइट कलर का था वो। फिर जब मैंने बोला कि लेकिन हमारे बैटरी का जो है वो येलो कलर का है, तो उन्होंने ये चीज़ कहा कि कलर आपको एक जैसा नहीं मिलेगा। तो मुझे लगा ठीक है कोई बात नहीं। फिर बाद में जब ओनर आए उस दुकान के, तो उन्होंने बोला कि नहीं, हर एक बैटरी में हर एक कैप नहीं लगता है, सबका अपना अपना कैप होता है। तो उस टाइम पे उन्होंने ये वाला दिया। तो अभी इसको मैं देखूंगा लगा करके कि ये लग रहा है या नहीं। और ये पता है मुझे सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का पड़ा, दो कैप ट्वेंटी रुपीज़ का, टेन करके। और ऑनलाइन जो सबसे मिनिमम था वो था फोर्टी एट रुपीज़ का एक, और वो इस बैटरी के लिए नहीं था। और इस बैटरी के लिए जो आ रहा था वो I think seventy rupees का था, सेवेंटी रुपीज़ का एक, और वो भी पूरा सेट लेने पे इतना पड़ रहा था। और सिंगल तो अवेलेबल ही नहीं था मैंने देखा। तो सारा चीज़ ऑनलाइन सही नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ों के लिए हमें ऑफलाइन भी डिपेंड करना पड़ता है। जैसे देखिए साग सब्जी आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हो, अभी कितने सारे शॉपिंग मॉल हैं, अब मैं किसी भी शॉपिंग मॉल का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं, आपको पता ही होगा, बहुत लोग मंगाते हैं। लेकिन आप खुद से जब haat जाते हो और वहां पे एक एक सब्जी खुद से चुनते हो और फिर लाते हो, तो उसमें पता है एक शांति भी मिलता है और मजा आता है एक्चुअली इस चीज में। लेकिन धीरे धीरे करके लोग जो है पूरा पूरी ऑनलाइन डिपेंड करना चाहते हैं।
मैं ऑनलाइन डिपेंड करता हूँ सिर्फ ऐसे सामानों में जो मुझे पता है कि अभी मार्केट जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा मुझे घूमना पड़ेगा और फिर भी हो सकता है कि ढंग का ना मिले। जैसे खुद ये कैमरा हो गया जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, ये सारा चीज़ ऑनलाइन है, क्योंकि आप ऑफलाइन लेने जाओगे अगर कुछ ख़राब हो गया तो फिर बस सर्विस सेंटर के चक्कर आप काटते रहोगे। और सर्विस सेंटर आप अगर एप्पल का लोगे तो वो लोग बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं और सर्विस नो डाउट बहुत बढ़िया देते हैं, लेकिन चार्ज भी तो बहुत करते हैं वो लोग। या सैमसंग का उसका भी सर्विस सेंटर ठीक है, लेकिन बाकी का मेरा एक्सपीरियंस बढ़िया नहीं है। मुझे नहीं पता कि बाकी जगह में सर्विस सेंटर का कैसा क्या हालत है, लेकिन मैं जमशेदपुर की बात करूं या घाटशिला की बात करूं तो यहाँ पे सर्विस सेंटर का जो एक्सपीरियंस है, हाँ सैमसंग वाले सर्विस सेंटर का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मुझे मिला, लेकिन बाकी जैसे एम आई का बोलूँ या कुछ और ब्रांड का तो इसका यहाँ पे मुझे सर्विस सेंटर बढ़िया नहीं मिला। अब हो सकता है कि भुवनेश्वर वगैरह या मुंबई, कोलकाता ये सब में बढ़िया होगा, तो इसलिए ये सब चीज़ ऑनलाइन लेना बढ़िया होता है, क्योंकि आप एक बार ही ऑनलाइन ले लो तो सात दिन का ऐसे ही आपको रिटर्निंग पीरियड रहता है। फ्लिपकार्ट में सात दिन का और अमेजॉन में दस दिन का, ऐसा कुछ रहता है जो भी। और उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होता अगर आप बदमाशी नहीं कर रहे हो, जेन्युइन प्रॉब्लम है कि फ़ोन का मान लीजिए कैमरा वर्क नहीं कर रहा है या कुछ भी ऐसा बात है, तो फटाफट से वो फिर रिटर्न हो जाता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो ये सब चीज़ ऑनलाइन परचेज करना ठीक है, क्योंकि एक तो आपका समय भी बचता है, घर पे ही बैठे बैठे कहीं जाना नहीं है, कुछ नहीं, और ऊपर से आप जितना मर्जी चाहे उतना आप स्क्रॉल करते रहो और चुनते रहो फिर कि कौन सा चाहिए कौन सा नहीं। या कपड़े भी लेना है तो वो भी मैं ऑनलाइन प्रेफर करता हूँ, क्योंकि दुकान दुकान जाऊँगा फिर ज़्यादा बोलने में भी ठीक नहीं लगता, जैसे चार पांच कपड़े वो दिखाएंगे इसके बाद भी मैं बोलता जा रहा हूँ तो ठीक नहीं लगता, क्योंकि ले ही लूँगा ये भी तो कंफर्म नहीं हूँ ना। मान लीजिए एक भी पसंद नहीं आया तो फिर नहीं लूँगा, तो क्या दुकान वाले का मुंह उस टाइम पे देखने लायक होता है। तो वो सब चीज़ मैं ऑनलाइन लेता हूँ, लेकिन ये ये तो ऑफलाइन। और हमेशा मैं तो भाई ऑफलाइन ही लूँगा हमेशा। आज वैसे ना मैं अगर आपको सब्जी के भाव बताऊँ, यहाँ घाटशिला मार्केट का मैं बता रहा हूँ, सबसे बढ़िया हमें पड़ा शायद कौन सा पड़ा सबसे बढ़िया? सबसे बढ़िया इसका मतलब है सबसे सस्ता। कौन सा पड़ा?
वो जो नींबू दस का दस दे वो भी बड़ा बड़ा।
नींबू, नींबू शायद ना, नींबू दस का दस पीस, और वो भी मैं आपको साइज दिखाता हूँ, रुकिए नींबू का, ये देखिए इतने बड़े बड़े नींबू, एक रुपए का एक है।
ये वाला पाँच रुपया का पड़ा।
<laughs> ये देखिए केला फूल, ये दो ठो दिया दस रुपए का। इस तरीके का मतलब यहाँ पे प्राइस है। अभी आपके यहाँ कैसा प्राइस है सब्जियों का, आप चाहो तो बता सकते हो कमेंट में। और अभी मैं जरा सा आपको वक्त दिखा देता हूँ, ये देखिए अभी 140 होने वाला है। हम लोग मार्केट से बहुत पहले ही आ गए हैं। इसके बाद मैं बाइक धोने के लिए नीचे गया था, बाइक को मैंने धोया, और बाइक को मैं कैसे धोता हूँ इसका वीडियो है चैनल पे, जिन्होंने अब तक नहीं देखा है वो यहाँ पे टच करके देख सकते हैं। लेकिन आज खाने में जो सबसे अनोखा चीज है ना, वो है ये, ये है देसी ऑरेंज। इसको ना सान के, और इसमें क्या-क्या मिलाया जाता है?
नमक हरा मिर्चा सरसों का तेल।
नमक, ठीक है, हरा मिर्चा, नमक, हरा मिर्चा और सरसों का तेल। बोलते बोलते ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। चटकारा ले लेके हम लोग खाते हैं इसको, बहुत बढ़िया लगता है। और ये अभी हम लोग लंच में खाने वाले हैं, मतलब ये भी एक आइटम है हमारा लंच के लिए। जैसे क्या है कि कई लोग धनिया का चटनी लेना पसंद करते हैं, कई लोग वो टमाटर का चटनी। और मैंने एक चीज पाया कि इंदौर साइड में वहां पे लोग टमाटर को जला के चटनी नहीं करते हैं, वो वही कढ़ाई वाला ही जानते हैं। लेकिन हम लोग दोनों तरीके का चटनी बनाते हैं, टमाटर का जला के भी और वो कढ़ाई में जो बनता है वो भी। जलाने वाला वैसे ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज का दिन तो कुछ इसी तरीके का रहा। वैसे Sunday को हमेशा ही हमें बहुत ज़्यादा काम रहता है, क्योंकि हम लोग ना काम जो है अपना वो इकट्ठा करते रहते हैं, लिखते रहते हैं कि क्या सामान लाना है क्या नहीं लाना है, और इसके बाद एक ही बार में Sunday को निकलते हैं और सबसे ज़्यादा सामान Sunday को आता है। आप में से भी ज़्यादातर लोग इसी तरीके का करते होंगे, <laughs> सारा सामान एकाएक Sunday को लाते होंगे, है ना। खासकर जो किसी सर्विस में है तो उनको तो फ्री टाइम Sunday ही मिलता होगा। और अभी एज यूजुअल बस लंच करूंगा, इसके बाद बैठ जाऊंगा अपने काम पे लग जाऊंगा। ये एक्चुअल life है एक मिडिल क्लास का, क्योंकि हम लोग middle class family है। और मैं आपको एक चीज़ तो और दिखाना भूल ही गया, ये देखिए broccoli, ये भी हमें सस्ता सुविधा ही पड़ा, बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं था इसका। कितना था ये दो का?
पच्चीस रुपया पीस।
दो का फिफ्टी रुपीज़ पड़ा हमें, ट्वेंटी फाइव करके एक, लेकिन एक लेने पे वो ट्वेंटी फाइव पे नहीं देते, एक का थर्टी फाइव, हाँ दो हमने लिया तो फिफ्टी में मिल गया।
हाँ एक का पैंतीस।
पता है मैं ना पहले जब देखता था ना इसको तो मुझे लगता था शायद ये खराब हो गया है <laughs> इसलिए ग्रीन कलर का हो गया है। फिर बाद में मुझे पता लगा कि अच्छा इसको broccoli बोलते हैं। लेकिन हाँ खाने में ये बड़ा अच्छा लगता है, खासकर ना वो जैसे पनीर टिक्का होता है ना तंदूरी वाला, वैसा ही इसका भी होता है, बहुत मज़ा आता है खाने में। ये सब चीज़ का जब भी मैं नाम लेता हूँ ना मेरे मुंह में सही में पानी आने लगता है। तो फिलहाल इस वीडियो को बस यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि हमारा वक्त हो गया है लंच करने का, और आपको तो पता है मैं अकेले खाना पसंद करता हूँ। तो इस वीडियो में बस इतना ही, बहुत ही जल्द मिलते हैं एक दूसरे वाले वीडियो में। तब तक के लिए आप देखते रहिए vlog birds, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए।